रुमाल अधिकतर लोगों की जेब में और पर्स में मिलता है। इसका इस्तेमाल लगभग हर व्यक्ति ही करता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रुमाल आपकी तरक्की के रास्ते खोलने में आपकी मदद कर सकता है। जी हाँ, अंक ज्योतिष में रुमाल का बहुत महत्व बताया गया है। अंक ज्योतिष के अनुसार यदि कोई व्यक्ति रुमाल से जुड़े हुए कुछ उपाय कर लेता है तो उसके जीवन में हमेशा ही सुख, शांति, समृद्धि बनी रहती है और सारी नकारात्मकता दूर हो जाती है। कभी-कभी व्यक्ति बहुत मेहनत करने के बाद भी मनचाही तरक्की नहीं पाता, जिस कारण वह परेशान हो जाता है। इसीलिए रुमाल हमेशा अपने पास रखना चाहिए, जिससे उसके जीवन में हमेशा तरक्की होती रहे। तो आइए जान लेते हैं ऐसे ही रुमाल से जुड़े कुछ उपायों के बारे में। अगर आप अपनी नौकरी में पदोन्नति चाहते हैं तो आप घर पर मेहमानों को बुलाएँ और उन्हें भोजन कराएँ। इसके बाद सभी मेहमानों को रुमाल तोहफे में दें। ऐसा करने से पदोन्नति के योग बनने लगेंगे। किसी भी जरूरी काम पर जाते समय अपनी जेब में चार या छह फोल्ड करके रुमाल रखें। इससे सकारात्मक ऊर्जा आपके साथ रहेगी और आपको उस कार्य में सफलता जरूर मिलेगी। अगर आपके बिजनेस में हानि हो रही है और वह व्यवसाय सही तरीके से नहीं चल रहा तो आप अपने पास पीले रंग का रुमाल रखें। इससे बिजनेस में आ रही सारी बाधाएं जल्द ही दूर हो जाएंगी और धीरे-धीरे आपके व्यापार में तरक्की के साथ-साथ धन लाभ भी होने लगेगा। आप नौकरी पाने में हर बार असफल हो रहे हैं या आपको कोई भी अच्छी नौकरी नहीं मिल पा रही है तो आप इंटरव्यू पर जाते समय लाल रुमाल अपने पास रखें। इससे नौकरी मिलने के योग बनने लगते हैं। अगर आपके कोई संतान नहीं हो रही है तो आपको अपने पास पीले रंग का रुमाल रखना चाहिए। इससे आपकी जिंदगी में बदलाव नजर आने लगेगा। कभी भी किसी दूसरे का रुमाल प्रयोग ना करें और ना ही दूसरे को अपना रुमाल दें। रुमाल का रंग हमेशा हल्का होना चाहिए और आपका रुमाल हमेशा साफ सुथरा होना चाहिए, नहीं तो इससे जीवन में नकारात्मकता प्रवेश कर जाएगी, जिससे निकल पाना मुश्किल हो सकता है। इसीलिए नकारात्मक ऊर्जा को खुद से दूर रखने के लिए साफ सुथरे हल्के रंग के रुमाल का ही प्रयोग करें। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय और व्रत कथाएं जानने के लिए आप हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।